नमस्कार किसान भाइयों, मैं Satish Yadav, YouTube channel Bharat Bharat Ki Shaan Hamare Kisan channel पर आज सभी का आपका हार्दिक स्वागत है। तो जो भी चैनल पर नए किसान भाई प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लें। अब एक ऐसी खेती के बारे में मैं आपसे बात करना चाहता हूं जिसमें खर्च नाम मात्र का पाँच से सात हज़ार रुपये पर एकड़ के हिसाब से, और कमाई की बात करें तो यदि सही से फसल आपने ले ली, कमाई दो से ढाई लाख रुपए, और वो भी मात्र दो महीने में, साठ से पैंसठ दिन के अंदर आप उस खेती को मार्केट के अंदर ले जा सकते हैं, बहुत ही अच्छा मुनाफा कमा सकते हैं। तो आज हम बात करेंगे, वो फसल है मूली की फसल, खरीफ की फसल, बरसाती मूली। तो उसे किस समय लगाए जाए कि उसका बाजार का भाव आपको तीस से चालीस रुपए किलो पर केजी के हिसाब से मिले और एक एकड़ में इतनी पैदावार हो कि वो दो से ढाई लाख रुपए आपको शुद्ध मुनाफा मिले और खर्चा मात्र नाम मात्र का पाँच से सात हज़ार। लेकिन किसान भाइयों, जो सब्जी तीस से चालीस रुपए किलो मार्केट के अंदर बिकेगी तो उसमें परेशानियां भी कितनी आने वाली है, बहुत बड़ी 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 परेशानियां आने वाली है। तो वो कौन-कौन सी परेशानियां सामने आने वाली है, उन परेशानियों का कैसे हमने सामना करना है, ऐसी कौन सी विधि को अपनाया जाए जिससे खूब बरसात होने पर भी उसकी फसल में कोई नुकसान ना हो, किसी भी प्रकार का फसल खराब ना हो, आपकी फसल सबसे पहले मार्केट में जाए और हम सबसे ज़्यादा मुनाफा कमा सकें। तो सुनने में तो आपको बहुत अजीब सा लग रहा होगा कि यार मूली और तीस चालीस रुपये किलो, क्योंकि मूली तो अक्सर पाँच चार से पाँच रुपये किलो या तीन रुपये किलो मार्केट में बहुत मिल जाती है, ज़्यादा से ज़्यादा आप करेंगे तो दस रुपये किलो मार्केट में खूब मिल जाती है। लेकिन दोस्तों यह जुलाई का महीना है, आप मार्केट में जाकर, मंडी में जाकर रेट पूछिए तब आपको पता पड़ेगा। और ये पूरी जुलाई और पूरी अगस्त में ही ये रेट रहने वाले हैं मार्केट के अंदर, कम से कम तीस से चालीस रुपये किलो के रेट आपको मिलेंगे मार्केट के अंदर। तो अब मैं आपसे कुछ पॉइंटों पर बात करूंगा, यदि आपने एक भी पॉइंट मिस कर दिया तो आप निश्चित तौर से मूली की अच्छी फसल नहीं ले सकते हैं। तो अब सबसे पहला अपना पॉइंट होता है कि अपन को जरूरी जो सबसे अहम मोस्ट इंपॉर्टेंट पॉइंट है वह है हमें खेत का चयन कैसा करना है। जिस खेत के अंदर जल का भराव ना हो, सबसे महत्वपूर्ण पॉइंट है यह इसलिए भी है कि बरसात के दिनों में आपके खेत में जल का भराव हो गया तो उस टाइम आपकी फसल खेत में खड़ी हुई है तो आपके मूली के पत्ते, तना इतने कोमल होते हैं शुरुआती चरण में कि इनके अंदर यदि आठ से दस घंटा बरसात का पानी या ट्यूबवेल का पानी, यदि पानी का भराव रह गया तो निश्चित रूप से फंगस आने से यह फसल पूरी तरह बर्बाद हो जाएगी। और सबसे ज़्यादा मूली का जो बरसात के दिनों में फैल होने का कारण होता है, किसान भाई फैल होते हैं वो इसी कारण होते हैं। तो बरसाती मूली को कारण भी यही होता है। तो जिन खेतों के अंदर जल भराव होता है वहाँ पर नाइन्टी परसेंट ये फसल फैल हो जाती है, ख़राब हो जाती है, होती ही नहीं है। ठीक है, तो अपने सबसे पहला पॉइंट है खेत का चयन। अब पॉइंट नंबर दो पर हम दोस्त दोस्तों खेत की तैयारी कैसी करनी चाहिए। तो एक कहावत भी है कि जिसकी तैयारी अच्छी होती है उसी को सफलता मिलती है। तो अपन को खेत की तैयारी इतनी ज़बरदस्त करनी है, चाहे कोई सी भी फसल हो, मूली नहीं कोई सी भी फसल हो, हमें खेत की बहुत ही अच्छी तरीके से हमें खेत को तैयार करना होता है। तो सबसे पहले मैं आपको बताऊंगा कि रोटावेटर खेत के अंदर चलाइए, अच्छी तरह से ज़मीन को पलट दीजिए। उसके बाद में फिर आप हैरो से जुताई करिए, अच्छी तरह हैरो खोलकर उससे भी जुताई करें। फिर 3 से 4 जुताई आप टीलर से करें और खेत को बहुत ही अच्छे तरीके से तैयार करें। अब बात करते हैं साथ ही साथ, अब बात करते हैं, आपको बताऊंगा रासायनिक खाद। यदि यदि आपके पास सड़ा गला गोबर का खाद है तो वह डाल सकते हैं 25 से 30 क्विंटल पर एकड़ के हिसाब से, सबसे बेस्ट है ये सब्जी के लिए। यदि आपके पास देसी खाद अवेलेबल नहीं है तब आप रासायनिक खाद की तरफ चलेंगे। तो रासायनिक खाद की कितनी मात्रा होगी? 40 केजी पर एकड़ के हिसाब से आप डीएपी लीजिए, 30 केजी पर एकड़ के हिसाब से आप पोटास लीजिए, 20 केजी पर एकड़ के हिसाब से आप यूरिया लीजिए और 3 केजी सल्फर। इनको सभी को आप अच्छी तरह से मिलाकर और पूरे खेत के अंदर हमें छिटक देना चाहिए, पूरे खेत के अंदर फैला देना, डाल देना चाहिए। और फिर उसके बाद में हमें रोटावेटर अच्छी तरह से खेत के अंदर निकाल के खेत को छोड़ देना चाहिए। अब है तीसरा पॉइंट लेते हैं लगाने की विधि। ये हम, ये भी बहुत ही महत्वपूर्ण पॉइंट है। पॉइंट है, जितना खेत का चयन हम करते हैं वो पॉइंट है, इतना से इतना का इतना ही महत्वपूर्ण पॉइंट ये है। तो हमें किस प्रकार से लगाने की विधि ये भी अब हम तो बरसात के मौसम में यदि मूली को छिटक कर बोते हैं, फुहारा लगा दिए या क्यारी बना दी, क्यारी के अंदर बीज छिटक कर बो दिया, तो किसान भाइयों बरसात के मौसम में ये बिल्कुल नहीं चलेगा, आपकी फसल ख़राब हो जाएगी। तो मैं आपको बताना चाहता हूँ, मैं आपको सलाह देना चाहता हूँ कि अपने खेत के अंदर मेड़ बनाइए। और मेड़ की ज़मीन से ऊंचाई कितनी होनी चाहिए? 10 से 12 इंच। और ऊपर से चौड़ाई कितनी होनी चाहिए? 15 से 16 इंच होनी चाहिए। अब मूली को बीज किस प्रकार से हमें लगाएंगे? या तो आप मेड़ के दोनों साइड में लगा सकते हैं ऊपर की तरफ, या फिर ऊपर भी एक लाइन लगा सकते हैं, 3 लाइन हम इसके अंदर लगा सकते हैं। तो किसान भाइयों अब मैं आपको मेड़ बनाने का रीज़न बताता हूँ, हम मेड़ क्यों बनाते हैं। क्योंकि बरसात के मौसम में पानी भरेगा, तो वो जो पानी भरेगा तो वो खालियों के अंदर ही पानी रह जाएगा। मूली की फसल हमारी ऊपर होती है, मूली की फसल पर किसी भी प्रकार के कोई नुकसान नहीं होता है और कोई नुकसान नहीं होगा। ठीक है, तो ये हो गया रीजन इसका। अब अपन बात करते हैं बीज की मात्रा कितनी होनी चाहिए। पर एकड़ के हिसाब से लगभग 2 से 3 केजी हमें बीज की मात्रा, बीज की ज़रूरत पड़ती है। और बीज भी रबी का हो या खरीफ का हो, दोनों में ही आप कौन सा बीज ले सकते हैं। सिंजेंटा कंपनी का आईवेरी वाइट नाम से एक वैरायटी आती है, हाइब्रिड बीज, वो लगानी चाहिए। बहुत ही इसका शानदार रिजल्ट है, बहुत ही अच्छी पैदावार देता है। और भी आपके एरिया के अंदर कोई भी हाइब्रिड बीज अनेक प्रकार के हैं, दुकान पर जाके आपके एरिया के हिसाब से बीज का सिलेक्शन कर सकते हैं, चयन कर सकते हैं। अब समस्या आएगी किसान भाइयों खरपतवार की। जब आपने मूली के बीज ज़मीन के अंदर लगा दिए हैं, बो दिए हैं, तो उसके बाद में फिर हमें पर एकड़ के हिसाब से एक लीटर पर एकड़ के हिसाब से आप पेंडामेथिलियोन नामक खरपतवार नाशक दवाई लेकर आइए और उसका छिड़काव कर दीजिए। छिड़काव करने के बाद में फिर उसके बाद में आप पानी दे दीजिए। पानी देने के बाद में आप देखेंगे कि हमारी मूली जो है वो बीज उनकी जमवार हो जाएगी और खरपतवार बिल्कुल नहीं निकलेगा। तो दोस्तों इस विधि से यदि आप मूली लगाएंगे तो आप मालामाल हो जाएंगे। आपको जैसे बताया है दो से ढाई तीन लाख रुपए की आप फसल बेच सकते हैं। यदि मेरी बात अच्छी लगी हो तो आप लाइक करना, कमेंट करना, शेयर करना, चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करना।